BEERU ACADEMY के यूट्यूब चैनल पर आप सभी साथियों का स्वागत है। डियर डियर बात करेंगे शिक्षा जगत से जुड़ी हुई महत्वपूर्ण खबरों पर, लेकिन आगे बढ़ने से पहले जितने लोग चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए। डियर आपकी स्क्रीन पर जो पहली अपडेट लगी हुई है वो आप देख सकते हैं, 12,460 शिक्षक भर्ती से जुड़ी हुई है। यहाँ पर शिक्षक बनने के लिए इंतजार करना पड़ा सात साल का और आखिरकार आज इनको जो नियुक्ति पत्र है वो वितरित हो रहा है। दरअसल 12,460 शिक्षक भर्ती में शून्य और इक्यावन जनपद को लेकर के जो विवाद था वो मचा हुआ था और पिछले कई साल से माननीय कोर्ट की दहलीज पर यह केस लगा हुआ था और आखिरकार इलाहाबाद हाईकोर्ट के दिशा निर्देश के बाद जो भर्ती है वो कंप्लीट होने जा रही है। सेकेंड राउंड की जो काउंसलिंग है वो लगातार चल रही है। आप देख सकते हैं काउंसलिंग में आगरा, बाराबंकी सहित कई जिलों के जो अभ्यर्थी है वो लगातार पहुंच रहे हैं और इस बार जो काउंसलिंग कराई जा रही है दरअसल वो ओपन टू ऑल है, यानी कि अगर आप सीतापुर जनपद के निवासी हैं तो आप बहराइच में भी अपनी जो काउंसलिंग है वो करवा सकते हैं। इसी क्रम में आप देख सकते हैं किस तरीके से जो काउंसलिंगें हैं वो लगातार चल रही हैं। श्रावस्ती में उनचास अभ्यर्थियों ने शिक्षक पद पर करवाई काउंसलिंग। इसी तरीके से 12,460 भर्ती के 102 अभ्यर्थियों ने काउंसलिंग करवाई। ये बलरामपुर से प्रकाशित न्यूज है, आप देख सकते हैं। क्योंकि 50% से ज्यादा सीटें इसलिए अभी भी रिक्त हैं 12,460 में, क्योंकि शून्य जनपद की वजह से वहां पर जो कैंडिडेट थे वो सारे कैंडिडेट उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती हुई, अड़सठ हजार पांच सौ शिक्षक भर्तियां हुई, यहां पर सेलेक्ट हो गए हैं, तो उनके जो पद हैं वो ऑलरेडी रिक्त रह गए हैं और इसीलिए पूरी भर्ती प्रक्रिया को ओपन टू ऑल करने का जो आदेश है बेसिक शिक्षा परिषद के सचिव प्रताप सिंह बघेल जी की तरफ से लिया गया है और एक जनपद का जो कैंडिडेट है वो अदर जनपद में पूरी तरीके से एलिजिबल कर दिया गया है काउंसलिंग इत्यादि के लिए। बात कर लेते हैं अगली अपडेट की। अगली अपडेट आप देख सकते हैं 12,460 शिक्षक भर्ती की वजह से जो उत्तर प्रदेश में बेसिक शिक्षकों की पदोन्नति का प्रोसेस तैयार किया गया था उसको पूरी तरीके से स्थगित कर दिया गया है। और यहाँ पर बेसिक शिक्षा विभाग के जो सचिव हैं प्रताप सिंह बघेल, उन्होंने कहा है कि अभी पदोन्नति का कार्यक्रम नहीं किया जा सकता क्योंकि 12,460 का जो कहीं ना कहीं काउंसलिंग इत्यादि है, आवंटन विद्यालय का वो किया जा रहा है और पदोन्नति के लिए हम अगले आदेश में आपको निर्गत कराएंगे, अलग से सूचनाएं इसके संदर्भ में दी जाएंगी। फिलहाल बेसिक में जो पदोन्नति होने जा रहे हैं जूनियर में वो अभी स्थगित हो गए हैं और इनको स्थगित करवाने के लिए बीएड की तरफ से एक रिट याचिका भी इलाहाबाद हाईकोर्ट की लखनऊ खंडपीठ पर डाली गई है। बीएड कैंडिडेटों की मांग है कि पदोन्नति ना की जाए जूनियर में, बल्कि जूनियर में एक सीधी भर्ती की जाए, क्योंकि पीआरटी लेवल से ऑलरेडी बीएड पूरी तरीके से डिस्क्वालीफाइड करार दे दिया गया है माननीय सुप्रीम कोर्ट के द्वारा। और जूनियर में अभी अगर इनका प्रमोशन कर दिया जाएगा तो जूनियर की भी कोई वैकेंसी नहीं आ पाएगी। बात कर लेते हैं अगली अपडेट की। तो अगली अपडेट आप देख सकते हैं, प्राइमरी में नियुक्ति के लिए बीपीएड की डिग्री पात्र नहीं। लखनऊ खंडपीठ की बेंच के द्वारा अपने एक आदेश में कहा कि प्राइमरी स्कूल में सहायक अध्यापक के पद पर नियुक्ति के लिए बीपीएड की डिग्री उपयुक्त नहीं है। न्यायालय ने यह भी कहा कि बीपीएड डिग्री बीटीसी की वैकल्पिक शैक्षिक योग्यता है ही नहीं। तो आप देख सकते हैं बीपीएड जो कि एक शारीरिक शिक्षक के रूप में इनकी काउंटिंग की जाती है इस डिग्री की, लेकिन अब उनको प्राथमिक में आने के लिए एक जद्दोजहद कर रहे थे, एप्लीकेशन लगाए हुए थे और माननीय कोर्ट ने इनको नकार दिया है और प्राथमिक स्तर की शिक्षक भर्ती में बीपीएड को भी बाहर करने का जो रास्ता है वो दिखा दिया गया है माननीय लखनऊ खंडपीठ की लखनऊ बेंच के द्वारा।
बात कर लेते हैं अगली अपडेट की। तो अगली अपडेट आप देख सकते हैं, ये भारतीय पुनर्वास परिषद की तरफ से एक लेटर जारी किया गया है। कल दिनांक 4 जनवरी 2024 को आपकी स्क्रीन पर लिखा हुआ है, सर्कुलर आया है। यहाँ पर यह बताया गया है कि जो दो वर्षीय बीएड अभी तक चल रहा था एनसीटी के गाइडलाइन के अकॉर्डिंग, अब उसको पूरी तरीके से बंद करना है। यहाँ पर सारी बातें उल्लेखित की गई हैं कि इस प्रोग्राम को 23-24 तक ही चलाना है, बाकी अभी दो वर्षीय जो बीएड है उसको पूरी तरीके से ऑफ करना है। नई शिक्षा नीति 2020 के अकॉर्डिंग अब जो बीएड होगा वो चार वर्षीय बीएड ही होगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं स्पेशल एजुकेशन प्रोग्राम को चलाने की उन्होंने बात की है नई शिक्षा नीति के तहत। तो सभी को ये निर्देश दिया गया है कि दो वर्षीय जो बीएड है वो पूरी तरीके से उसकी कोई मान्यताएं नहीं दी जाएंगी। सारी तरीके से दो वर्षीय बीएड को क्लोज करना है और चार वर्षीय जो बीएड है केवल उसी को संचालित करना है। इस लेटर में ये पूरी तरीके से यही बातें उल्लेखित की गई हैं। बात कर लेते हैं अगली अपडेट की। तो अगली अपडेट आप जानते हैं उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती से जुड़ी कल एक महत्वपूर्ण सुनवाई माननीय सुप्रीम कोर्ट में हुई। यहाँ पर बीएड जो चयनित हैं उनहत्तर हजार में लगभग अप्रॉक्सीमेटली तीस हजार कैंडिडेट यहाँ पर सेलेक्ट हैं। उनको बाहर करने के लिए गुड्डू सिंह की एक याचिका लगी हुई है जो कि शिक्षा मित्र हैं, उनकी तरफ से माननीय सुप्रीम कोर्ट में एक याचिका दायर की गई है और उनकी ये मांग है कि उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती में जो बीएड के कैंडिडेट सेलेक्ट हैं उनको बाहर करिए और कट ऑफ को डाउन करके डीएलएड और शिक्षा मित्रों से पूरी भर्ती प्रक्रिया को इंक्लूड कीजिए, क्योंकि एनसीटी का गजट क्वेस है जिस गजट के अकॉर्डिंग ये लोग जॉब पाए थे। हालांकि बीएड की तरफ से भी वहां दलीलें रखी गई कि ऑलरेडी ये भर्ती माननीय सुप्रीम कोर्ट के दिशा निर्देश के बाद ही हुई है। 20 सितंबर 2020 को जो जजमेंट के अकॉर्डिंग ये भर्ती कंप्लीट हुई है। लेकिन इस बार डीएलएड की तरफ से जो पिटीशंस थे, उन्होंने जो पिटीशन डीएलएड की तरफ से जो एडवोकेट थे वो कपिल सिब्बल जी थे, उन्होंने कहा कि देखिए जब सुप्रीम कोर्ट पर यह मैटर गया हुआ था उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती का, तो वो एनसीटी के गजट को लेकर के नहीं गया था, बल्कि वो कट ऑफ को लेकर के गया था, क्योंकि एक ही भर्ती के दो पॉट थे, एक अड़सठ हजार पांच सौ और एक उनहत्तर हजार, जैसा कि शिक्षा मित्रों के समायोजन को रद्द करके किए गया था। तो एक में चालीस पैंतालीस कटाप रखी गई और दूसरे में साठ पैंसठ शासन के द्वारा बढ़ा दी गई एग्जाम के अगले दिन। तो उसको लेकर के मामला कोर्ट गया हुआ था, ना कि एलिजिबिलिटी को लेकर के गया था, ना कि एनसीटी के गजट को लेकर के गया था। उन्होंने सारी बातें स्पष्ट तौर पर रखी और आखिरकार माननीय सुप्रीम कोर्ट ने सभी पक्षों को जो नोटिस है वो जारी कर दी। अपना अपना जो पक्ष है वो दाखिल करना होगा और 20 जनवरी 2024 को इसकी एक नई जो डेट है वो तालीम कर दी गई। 20 जनवरी 2024 को पुनः माननीय सुप्रीम कोर्ट में उनहत्तर हजार बीएड चयनितों को लेकर एक महत्वपूर्ण सुनवाई होगी और जो सबसे महत्वपूर्ण मुद्दा होगा वो ये होगा कि राज्य सरकार इस बार अपना क्या स्टैंड रखती है। अगर राज्य सरकार पूरी ताकत के साथ नहीं खड़ी होगी तो निश्चित तौर पर आप ये मान लीजिए कि भर्ती एक बार पूरी तरीके से पचड़े में फंसती जा रही है। डियर, आप जानते हैं कि उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती में ऑलरेडी और भी कई विवाद हैं। इसमें अड़सठ सौ की एक सूची जारी की गई थी जिसको लेकर के आज तक नियुक्ति नहीं मिल पाई है। उसकी भी सुनवाई लखनऊ खंडपीठ की डबल बेंच में 9 जनवरी को लगी हुई है, आप देख सकते हैं। और वो सारे कैंडिडेट ओम प्रकाश राजभर जी से मिल रहे हैं कि 9 जनवरी की सुनवाई को में आप थोड़ा सरकार पर दबाव डालिए, राज्य सरकार से परामर्श कीजिए कि हमको भी जो नियुक्ति प्रक्रिया में तुरंत इंक्लूड किया जाए और हमको कहीं ना कहीं मौका दिया जाए। जबकि आप जानते हैं लखनऊ एकल पीठ ने पूरी अड़सठ की शिक्षक सूची को ही रद्द करके उनहत्तर हजार को रिविजिट कराने का आदेश दिया था और डबल बेंच में भी ये मैटर है। 9 जनवरी को डबल बेंच में अड़सठ शिक्षक सूची को लेकर के मामले को लिसन किया जाएगा माननीय कोर्ट में। फिलहाल जितने भी राज्य हैं जहां पर बीएड के साथी चयनित हो चुके हैं और एनसीटी का गजट जब से रद्द हुआ है, निश्चित तौर पर हर राज्य में जो विवाद की स्थिति है वो उत्पन्न हो गई है। लेकिन 11 अगस्त 2023 के जजमेंट में माननीय सुप्रीम कोर्ट ने एक बात ये मेंशन कर दी थी कि कोई भी रूल या कोई भी नियम तब तक संवैधानिक होता है जब तक किसी राज्य की हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट के द्वारा उसको इनवैलिडेट ना कर दिया जाए। और चूंकि उत्तर प्रदेश की उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती 25 नवंबर 2021 के पहले कंप्लीट हो चुकी थी, चूंकि 25 नवंबर 2021 वो तारीख है जब राजस्थान की जोधपुर हाईकोर्ट ने एनसीटी के बनाए हुए 28 जून 2018 के गजट को क्वैश कर दिया था, तो थोड़ा ये प्लस पॉइंट जरूर है उनहत्तर हजार में बीएड चयनितों के साथ। लेकिन फिलहाल किस तरीके से जो डीएलएड की तरफ से जो एडवोकेट हैं कपिल सिब्बल जी, वो किस तरीके से जो अपने एविडेंस हैं वो लगाते हैं, वो 20 जनवरी को ही स्पष्ट हो पाएगा। राज्य सरकार का क्या स्टैंड रहता है बीएड की तरफ से, क्योंकि राज्य सरकार ने ही निश्चित तौर पर बीएड की तरफ से फेवर लिया था, तभी कटाफ को साठ पैंसठ की थी और बताया था कि एक लाख छियालीस हजार कैंडिडेट हमारे पास साठ पैंसठ में क्वालिफाइड हो रहे हैं और पद उनहत्तर हजार हैं। सारी दलीलें उन्होंने रखी थी, उन्हीं की वजह से बीएड इंक्लूड हुआ था। फिलहाल अब राज्य सरकार का क्या स्टैंड है बीएड चयनितों को लेकर के, ये एक महत्वपूर्ण कदम होगा। आने वाली 20 जनवरी को स्थिति स्पष्ट हो पाएगी। अगर आप कंप्लीट उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती के पॉइंट टू द पॉइंट को जानने, जानना चाहते हैं तो इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में कल एक मैंने डेलीगेशन वीडियो दिया था, पूरी तरीके से मैं पिन कर दूंगा, उस वीडियो को आप जरूर अंत तक देखिएगा। सारे डाउट आपकी उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती से जुड़े जितने विवाद हैं समाप्त हो जाएंगे। चैनल पर जितने लोग पहली बार आए हैं सब्सक्राइब कर लीजिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम।